Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है डाॅ.राजेंद्र प्रसाद पर। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद बिहार के गौरव रहे हैं और इन्हें हम देश रत्न के नाम से भी जानते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे डाॅ.राजेंद्र प्रसाद जो भारत के पहले <clears throat> राष्ट्रपति रह चुके हैं, इनके जीवन परिचय के बारे में। तो डाॅ.राजेंद्र प्रसाद महात्मा गांधी के एक प्रमुख अनुयायी रहे हैं और भारतीय स्वतंत्रता में इनका काफ़ी अभूतपूर्ण योगदान है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे डाॅ.राजेंद्र प्रसाद से के जीवनी के बारे में। तो डाॅ.राजेंद्र प्रसाद जो थे उनका जो जन्म हुआ था आज ही के दिन अर्थात 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को जीरादेई सारण बिहार में हुआ था, जो वर्तमान में सिवान जो जिला है बिहार का उसमें जीरादेई एक प्रमुख स्थान है और ये सिवान में वर्तमान में स्थित है। अर्थात जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डाॅ.राजेंद्र प्रसाद, उनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को जीरादेई सारण बिहार में हुआ था। इनके जो पिता थे वो महादेव सहाय थे। उनकी जो माता का नाम था वो कमलेश्वरी देवी था। पत्नी जो थी राजेंद्र प्रसाद की उनका नाम था राजवंशी देवी, जिनसे इनका विवाह हुआ था अठारह सौ छियानवे में और उनकी मृत्यु हुई उन्नीस सौ बासठ में। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद जो थे इनकी जो मृत्यु हुई ये अठारह अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को पटना बिहार में हुई। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद के जो प्रमुख उपनाम है वो है देश रत्न के नाम से इन्हें जाना जाता है। इन्हें आज़ाद शत्रु भी कहा जाता है। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद को राजेंद्र बाबू भी कहा जाता है। पद डाॅ.राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति हुए हैं। मतलब जब भारत गणतंत्र हुआ 26 जनवरी 1950 को, तब से लेकर ये उन्नीस सौ बासठ तक, 26 जनवरी उन्नीस सौ बासठ तक ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति रहे। उसके बाद ये भारत के प्रथम कृषि मंत्री और खाद्य मंत्री भी रहे। जब भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इंडिपेंडेंट हुआ, स्वतंत्र हुआ, उस समय जो केंद्रीय मंत्रिमंडल बना था उसमें इन्हें कृषि मंत्रालय और खाद्य मंत्रालय का जिम्मा सौंपा गया था। अर्थात स्वतंत्र भारत के प्रथम कृषि मंत्री और खाद्य मंत्री डाॅ.राजेंद्र प्रसाद थे और भारत के प्रथम राष्ट्रपति, जो भारत का सर्वोच्च पद होता है और भारत के प्रथम नागरिक भारत के राष्ट्रपति होते हैं, इस पद को सुशोभित करने वाले डाॅ.राजेंद्र प्रसाद प्रथम व्यक्ति थे। रचनाएं जो हैं इनकी प्रमुख रचनाएं हैं भारतीय शिक्षा है, गांधी जी की देन है, शिक्षा और संस्कृति है और भारतीय संस्कृति है। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद का जो समाधि स्थल है वो बांसघाट है, जो पटना में स्थित है। डाॅ.राजेंद्र प्रसाद के विषय में कहा गया है, एक परीक्षा में जब ये कलकत्ता विश्वविद्यालय में पढ़ाई कर रहे थे उस समय वहाँ के एक प्रोफेसर ने इनके बारे में कहा था कि ये जो परीक्षार्थी हैं वो शिक्षक से भी जो परीक्षा ले रहे थे वीक्षक, उससे भी तेज है। तो मतलब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद काफ़ी मेधावी स्टूडेंट छात्र भी रहे हैं। तो इसलिए जितने भी स्टूडेंट हैं इनके जीवन से सीख लेना चाहिए कि अपने काम के प्रति, शिक्षा के प्रति काफ़ी अग्रसर रहे। काफ़ी ये मेहनती भी थे, क्योंकि ये जीरादेई से आंध्र के समीप एक गांव है जिसको हम लोग फिरोजपुर के नाम से जानते थे जानते हैं। वहाँ पर ये मौलवी से शिक्षा लेने भी आते थे। वहाँ पर मेरा ननिहाल भी है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद काफ़ी मेधावी स्टूडेंट भी रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इनके जीवन से हमें यही शिक्षा लेना चाहिए, क्योंकि भारत के इतने बड़े पद को सुशोभित करने के बाद भी इनका जो जीवन था वो काफ़ी सहन सामान्य था, सहज था और <clears throat> ये मतलब काफ़ी उदार व्यक्ति भी थे। क्योंकि इनके बारे में एक किस्सा था कि इनका एक कलम जो था काफ़ी प्रिय था, जो इनके सेवक द्वारा टूट गया। उसके बाद ये काफ़ी दुखी हुए, लेकिन गुस्सा आया उनको, मतलब उनके सेवक पर, किंतु बाद में उन्होंने उन्हें क्षमा कर दिया। इससे हमें ये भी सीखना चाहिए कि हमें लोगों को या दूसरों को क्षमा करने का भी गुण होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति रहे हैं, इनके ऊपर और इनके जीवन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में हम लोग जानें। इन्हें भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार है, भारत रत्न पुरस्कार, इन्हें सेवानिवृत्त होने के बाद उसे सम्मानित किया गया। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो।